इंडिया में अगर एक अच्छा प्रीमियम स्कूटर ख़रीदने जाओगे तो कुछ लिमिटेड चॉइसेस हैं, लेकिन इंडिया में जो भी चॉइसेस हैं उसमें से मैंने पहले चला के देखा यामाहा का Aerox 155 और यामाहा का RayZr स्ट्रीट रैली 125। उसके बाद मैंने ट्राई किया कीवे का Vieste 300, Ather का 450x Gen 3 और एंड में मैंने ट्राई किया Aprilia का SXR 160। तो इसके बारे में मेरे को क्या लगा ये आपके साथ शेयर करूंगा। यामाहा के Aerox 155 को देखते ही मैं इसका दीवाना हो गया। इसका ये जो कलर था वो तो एकदम KTM जैसा लगता है और ब्लू कलर भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपको कन्फ्यूज़न हो जाएगा कि ग्रे ख़रीदूँ या ब्लू ख़रीदूँ, ग्रे ख़रीदूँ या ब्लू ख़रीदूँ। बाकी इसका सब कुछ अच्छा है। ये कंफर्ट के लिए सीट एकदम सॉफ्ट है। इसका सस्पेंशन लोग ऐसे बोलते हैं कि टाइट है, लेकिन जो टेस्ट ड्राइव का व्हीकल था उसका सस्पेंशन एकदम अच्छा था। मेरे को कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं लगा इसको। दो ही प्रॉब्लम लगे मुझे इसमें, वो ऐसे हैं कि इसका जो फ्यूल लिड है उसके अंदर बारिश में पानी जमा हो जाता है, तो ये पहला प्रॉब्लम। और दूसरा प्रॉब्लम कि इसका जो लेफ़्ट साइड पे ग्लव बॉक्स है वो लेफ़्ट नी को टकराता है। वो भी अगर आपकी हाइट अगर फाइव नाइन, फाइव टेन इससे ज़्यादा है तो ज़्यादा टकराएगा। और ये लिड की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो ये बार बार खुलता रहता है, तो ये काफ़ी इरिटेटिंग है। लेकिन अगर इसको निकाल डालोगे तो फिर प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। अब बात करते हैं Keeway Vieste 300 की। तो सीटिंग पोजीशन में ये ज़्यादा कंफर्टेबल है लंबे लोगों के लिए और एक रिलैक्स्ड पोजीशन में पैर आगे रख सकते हैं। चलाने में भी काफ़ी अच्छा है, पावरफुल है, सब कुछ अच्छा है। तो इसको मार्केट कर रहे हैं कि ये हंगेरी का स्कूटर है, लेकिन ये असल में चाइना के QJ group का स्कूटर है जिसका मेजॉरिटी स्टेक गीली ग्रुप के पास है। तो ये चाइना का स्कूटर है ऐसा बोल सकते हैं। प्रॉब्लम यह है कि 4 लाख रुपए का कोई चाइना का बाइक खरीदता है, इसमें तो KTM का 390 आ जाएगा। इसका सबसे मज़ेदार फीचर मेरे को लगा कि इसके हैंडल्स हीटेड हैं, थोड़ा ठंडी में क्रूजिंग करने को बहुत मज़ा आएगा। अब बात करते हैं Ather के 450x की। तो इसकी सबसे मज़ेदार चीज़ है इसका फायरिंग। एकदम ऐसे लगता है कि ठीक है अभी पुराना पुराना हो गया और अभी इलेक्ट्रिक का ज़माना आ गया तो मैंने एक कदम आगे रख दिया है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इसमें 3 ड्राइविंग मोड्स है। वॉर्प मोड में मज़ा आता है, लेकिन ये बहुत कम किलोमीटर के लिए चलता है। बाकी ड्राइविंग मोड में और इको मोड में ये एकदम ढुस हो जाता है, तो चलाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता। अब बात करते हैं Aprilia 160 की। तो ये दिखने में भी अच्छा है, चलाने में भी अच्छा है, कन्वीनियंट भी है। यहाँ बीच में पैर रखने के लिए भी जगह है, तो ये कन्वीनियंट है सबके लिए। और ओवरऑल ये बहुत अच्छा लगा मेरे को स्कूटर, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं लगा मेरे को। तो ये एक अच्छा चॉइस हो सकता है। सिर्फ ये थोड़ा महंगा है, मतलब अबाउट वन लाख एटी थाउजेंड तक है। लेकिन सबसे अच्छा लगा मेरे को यामाहा का RayZr। क्या मस्त डिज़ाइन है इसका, एकदम स्पेशल लगता है और चलाने में भी अच्छा है। इसके टायर्स भी एकदम ब्रॉड और अच्छे दिखते हैं।
आ, बाकी इसका डिज़ाइन भी अच्छा है, सब फीचर्स हैं, डिस्क ब्रेक है, माइलेज भी अच्छा है, सस्पेंशन भी अच्छा है, एक्सेसरीज़ भी काफ़ी आते हैं इसके साथ। इसके कलर में मेरे को ग्रीन कलर सबसे अच्छा लगा और वैल्यू फॉर मनी है एकदम। तो ये मेरा पिक है। तो आज के लिए बस इतना ही। कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कौन सा स्कूटर अच्छा लगता है। Bye bye.